नमस्कार and I welcome you all to World Affairs. मैं हूं prashant dhawan. सो इंडिया और कनाडा के जो रिलेशंस हैं ये अब टूटने शुरू हो गए हैं। दोनों कंट्रीज ने एक दूसरे के जो डिप्लोमेट्स हैं, राजदूत हैं, इनको बाहर फेंकना भी शुरू कर दिया है। यहाँ पर आप देख पाओगे इस पे आर्टिकल। सबसे पहले कनाडा ने क्या किया कि इंडिया के जो एक Diplomat हैं जो काम कर रहे थे कनाडा में, ये कह दिया कि ये इंटेलिजेंस से कहीं ना कहीं कनेक्टेड है और इनको कह दिया कि आप वापस इंडिया जाओ। ना मैं आपको ये बता दूं, जब कंट्रीज के रिलेशंस बहुत खराब हो जाते हैं ना, तब एक दूसरे के डिप्लोमेट्स को निकाला जाता है। मोस्ट रिसेंटली आपने देखा होगा कि रशियन डिप्लोमेट्स को कई यूरोपीय देश बाहर निकालते हैं क्योंकि वहां पर यूक्रेन का इशू है, वॉर का सिनेरियो है। आप इमेजिन करके देखिए कि कनाडा कितना बड़ा स्टेप ले रहा है इंडियन Diplomat को अपने देश से बाहर निकालकर। और साथ में इन्होंने ये भी ऐड कर दिया, इनके प्राइम मिनिस्टर ने अपने पार्लियामेंट में इनके कंट्री के सामने ये भी बोल दिया कि हाल ही में जो एक खालिस्तानी लीडर की डेथ हुई है कनाडा में, उसके पीछे भारत सरकार के एजेंट्स इन्वॉल्व हैं, ये क्लेम किया है जस्टिन ट्रूडो ने। और ऑफ कोर्स हम यहाँ पे बात कर रहे हैं हरदीप सिंह निज्जर की। ये खालिस्तानी लीडर था। अ, 2018 में पंजाब के उस टाइम के जो, अ, चीफ मिनिस्टर थे कैप्टन अमरिंदर सिंह, इन्होंने जस्टिन ट्रूडो को एक लिस्ट दी थी मोस्ट वांटेड पर्सन्स की, उनमें से एक निज्जर था। और over the years Hardeep Singh Nijjar पे बहुत सारे आरोप लगे थे कि इसने इंडिया में लगातार किलिंग्स करवाई है और जो खालिस्तानी ग्रुप्स है सिख्स फॉर जस्टिस, उसको भी ये लीड करता था। नाउ 18 जून 2022 को जब निज्जर अपने ट्रक में बैठा था, कुछ लोग आते हैं, गोलियां चलाते हैं इस पर और चले जाते हैं। कुछ पता नहीं कि वो लोग कहाँ के थे, किसके थे, मगर जस्टिन ट्रूडो ने कैनेडियन पार्लियामेंट में खड़े होकर ये कह दिया।
Over the past number of weeks, Canadian security agencies have been actively pursuing credible allegations of a potential link between agents of the government of India and the killing of a Canadian citizen, Hardeep Singh Nijjar. Canada is a rule of law country. The protection of our citizens and defense of our sovereignty are fundamental. Our top priorities have therefore been, one, that our law enforcement and security agencies ensure the continued safety of all Canadians, and two, that all steps be taken to hold perpetrators of this murder to account.
Now ये तो जस्टिन ट्रूडो ने कहा इनके पार्लियामेंट में। इसके बाद जो ये अनाउंसमेंट थी कि जो इंडियन Diplomat है इसको ये बाहर निकाल रहे हैं, ये अनाउंसमेंट कनाडा की जो विदेश मंत्री है उन्होंने करी है। और अगेन मुझे सबसे अजीब बात ये लगी है, अभी तक कुछ प्रूव नहीं हुआ। I mean literally ये कनाडा की विदेश मंत्री हैं, इनकी जो ये स्टेटमेंट है सुनिए।
First and foremost, I would like to extend my condolences to the family and loved ones of Hardeep Singh Nijjar.
The allegations uh, that a representative of a foreign government may have been involved
Again allegations may have been involved, जब आपको खुद ही पता नहीं है, आपको खुद ही इस बात की कंफर्मेशन नहीं है कि जो आरोप आप लगा रहे हैं ये रियल है या नहीं है, उससे पहले ही इतना बड़ा स्टेप आप क्यों लोगे?
in the killing of a Canadian citizen here in Canada on Canadian soil is not only troubling, but it is completely unacceptable.
ये अगेन घूम फिर के यहाँ पर बात यही आती है, ये सब पॉलिटिकल स्टेटमेंट है और मेरे ख्याल से कनाडा एक काफ़ी अनफॉर्चुनेट कंट्री है जहाँ पर इनके प्राइम मिनिस्टर फॉरेन पॉलिसी में बाकी कंट्रीज़ के साथ रिलेशंस ख़राब कर रहे हैं सिर्फ इसलिए ताकि इनको इलेक्शंस में हेल्प मिल पाए। और इसके बारे में मैं आपको एक प्रीवियस वीडियो में बता चुका हूं कि जस्टिन ट्रूडो जो आज के समय कनाडा के प्राइम मिनिस्टर हैं, इनकी पार्टी है लिबरल पार्टी ऑफ कनाडा। इनके पास इतना बहुमत नहीं है कि कनाडा में सरकार चला पाए। इनको आज के समय आउटसाइड सपोर्ट मिल रहा है एनडीपी से। एनडीपी है न्यू डेमोक्रेटिक पार्टी, जिसके लीडर है जगमीत सिंह। और जगमीत सिंह ने ओवर द इयर्स बहुत सारी प्रो खालिस्तान स्टेटमेंट्स दी हैं। कई बार ट्विटर में इनका जो अकाउंट है ये भी ब्लॉक हो चुका है because of pro Khalistani statements. यहाँ पे आप देख पाओगे इस पर ओवर द इयर्स बहुत सारे आर्टिकल पब्लिश हुए हैं। इनको इंडिया में भी एंट्री नहीं मिली थी, ये इंडिया आना चाहते थे, इनका वीजा डिनाई कर दिया गया था। तो ऑब्वियसली बात है, देखिए इनका सपोर्ट लेकर ये सरकार चलाएंगे तो ये सब एक्शंस बहुत ज़्यादा सरप्राइजिंग नहीं है। और जस्टिन ट्रूडो देखो गेम जो खेल रहे हैं वो ये है कि इंडिया कनाडा के रिलेशंस की कुर्बानी दे करना, ये कनेडियंस के सामने भी एक बड़ा लीडर बनने की कोशिश कर रहे हैं कि मैं इंडिया के सामने खड़ा हुआ, मैं चाइना के सामने खड़ा हुआ। By the way Justin Trudeau ने ना सिर्फ इंडिया के साथ चाइना के साथ भी अपने रिलेशंस बुरी तरीके से ख़राब किए हैं। उसके अलावा इससे पहले आपको याद होगा मोहम्मद बिन सलमान का एक इशू हुआ था कनाडा के साथ। उस टाइम सऊदी अरेबिया ने भी अपने सारे डिप्लोमेटिक टाइज कनाडा के साथ तोड़ दिए थे। कई सालों तक रिलेशंस खराब रहे। अभी रिसेंटली हमने देखा है कि कुछ रिपेयर वर्क उसमें चल रहा है। बट जहां तक इंडिया कनाडा रिलेशंस की मैं बात करूं तो जस्टिन ट्रूडो की स्ट्रेटजी क्लियर है, ये इंडिया के साथ रिलेशंस डिस्ट्रॉय करना चाहते हैं। ये मानते हैं कि इनकी जो राजनीति है, इनकी जो पॉलिटिक्स है, उसको बेनिफिट मिलेगा अगर इंडिया के साथ कनाडा के रिलेशंस खराब रहते हैं। नाउ इसके बारे में मैं वीडियो बना चुका हूं, ये मेरी वीडियो अभी मैं देख रहा था, इस पर काफ़ी नई कमेंट्स आई थी कि you said right, Canada is destroying the relations, आपने सही कहा था। अगेन ये कोई बहुत ज़्यादा बड़ी प्रेडिक्शन नहीं है, काफ़ी ऑब्वियस था, दिख रहा था। जस्टिन ट्रूडो लिटरली उस तरफ इंडिया कनाडा के रिलेशंस को लेके जा रहे हैं। और मैं मेन बात आपको ये बताना चाहता हूँ कि कनाडा में ही ना बहुत सारे जो इनकी स्टेट्स हैं, जिस तरीके से इंडिया में स्टेट है महाराष्ट्र, हरियाणा, तमिलनाडु, कनाडा में भी बहुत सारी इनकी स्टेट्स हैं, वहाँ पे जो इनकी सरकारें हैं, उनके मिनिस्टर्स हैं, वो साफ साफ देख पा रहे हैं क्या हो रहा है। अब सस्कैचुआन नाम की एक जगह है कनाडा में, उनके ट्रेड मिनिस्टर ने ओपनली ये कहा है कि जस्टिन ट्रूडो की सरकार कनाडा के साथ जो इंडिया के रिलेशंस है ये खराब कर रही है। Even though India Canada trade बहुत इंपॉर्टेंट है सस्कैचुअन के लिए, उसके अलावा कई और जो इनकी स्टेट्स हैं उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है इंडिया कनाडा का ट्रेड। तो यहाँ पर यह अज्यूम मत कर लेना कि पूरा कनाडा इंडिया के अगेंस्ट हो गया है। ये अभी बस जस्टिन ट्रूडो की रणनीति है कि इंडिया के साथ चाइना के साथ रिलेशंस बिल्कुल खराब करके रखो, और उससे परहैप्स जस्टिन ट्रूडो को ये लगता है कि इनकी पब्लिक देखेगी इनको एज ए स्ट्रॉन्ग लीडर जो कनाडा के लिए खड़ा होता है। मगर ज़्यादातर जो लोग हैं कनाडा में वो साफ साफ देख पा रहे हैं कि खालिस्तान वाला जो इशू है ये यहाँ पे डोमिनेट कर रहा है। जस्टिन ट्रूडो की मजबूरी भी है थोड़ी बहुत बिकॉज ऑफ जगमीत सिंह, और लॉन्ग टर्म में इससे कनाडा को नुकसान ही होगा, क्योंकि चाहे आप यूके देख लो, ऑस्ट्रेलिया देख लो, यूएई, गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल, सब लोग इंडिया के साथ फ्री ट्रेड एग्रीमेंट करने को दौड़ रहे हैं। सिर्फ कनाडा ही एक कंट्री है जो जस्टिन ट्रूडो की पॉलिसीज की वजह से अपनी एफटीए की जो बातचीत थी वो इंडिया के साथ ये डिस्ट्रॉय कर रहा है। और इवेंचुअली देखिए, मेरा यहाँ पर मानना यह है कि सबसे ज़्यादा चिंता की बात यह है कि जो इंडियन स्टूडेंट्स हैं कनाडा में उनको दिक्कत ना आ जाए। ये जो रिलेशंस खराब हो रहे हैं दोनों कंट्रीज के बीच में, इस सब की वजह से जो तीन लाख से ऊपर इंडियन स्टूडेंट्स हैं कनाडा में, इनको दिक्कत ना आ जाए। अब ये देखना होगा क्योंकि सबसे ज़्यादा इंडियन स्टूडेंट्स का जो डायस्पोरा है ये आपको मिलेगा in Canada. I think Canada की जो नीतियां हैं अभी के लिए, ये देखते हुए भारत को ये भी प्रमोट करना चाहिए कि इंडियन स्टूडेंट्स और भी कंट्रीज़ हैं उनको भी देख सकती है, जैसे कि यूएई मैं कहूँगा एक बहुत ही अच्छा एक डेस्टिनेशन है, उसके अलावा यूके है, यूएस है। कनाडा पे जो हमारी डिपेंडेंस भी है ना as a destination for foreign students, ये भी हमको धीरे धीरे कम करनी होगी। तो अभी देखिए ये टॉपिक काफ़ी न्यूज़ में रहेगा, इससे रिलेटेड कोई और बड़ी डेवलपमेंट आती है उस पर मैं एक अलग से वीडियो आपके लिए ले आऊंगा। फाइनली यहाँ पे मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा कि Yashobhoomi India International Convention and Expo Centre ये रिसेंटली इनॉग्रेट किया गया है, कहाँ पर? यह है यहाँ पे आपकी ऑप्शंस। मैंने इस पर एक पूरी डेडिकेटेड वीडियो बनाई थी। यह है यहाँ पे आपकी ऑप्शंस, गोवा, महाराष्ट्र, हरियाणा या फिर दिल्ली। कमेंट सेक्शन में करिए उत्तर। सही आंसर मैं आपको नहीं दूंगा, सही आंसर आप लोग खुद लिखेंगे। जो लोग सही आंसर करेंगे उनकी कमेंट को मैं हाथ दे दूंगा ताकि बाकी लोग समझ पाए कि सही उत्तर क्या है। और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे एसएससी, upsc, बैंक, आप परचेज कर सकते हैं unacademy के क्वालिटी कोर्सेज। कमेंट सेक्शन में जाइए, पिन कमेंट में यहाँ पे आपको मिलेंगे link. For example let's say आपको प्रिपेयर करना है upsc के एग्जाम के लिए, तो upsc के लिंक पर यहाँ पर करिए क्लिक और यहाँ पे आप परचेज कर पाएंगे unacademy का upsc कोर्स। बट जो प्राइसेस यहाँ पर लिखे हैं, don't ever pay these prices. Simply यहाँ पर कोड डालिए PD10 and the prices will start falling and you will be able to save a lot of money. So use the code PD10 and save money. और इसी नोट के साथ यह है वीडियो का अंत। Thank you for listening. May the gods watch over you.